Hey everyone, welcome to biology at ease. मैं रियनुका अंत्वाल, इस चानल की होश्ट, आप सब भी का मेरी चैनल पर वेलकुम करती हूँ. आपने इस चानल की इस वीडियो को उपन करा है, इसका मतलब है कि आप उन लोगों में से हैं, जो की किसी न किसे exam के लिए प्रिपेर कर रहे हैं, और उस face से गुजर रहे हैं, जब आपको लग रहा है कि आपकी motivation लेवल कम हो चुकी है, आपके मन में doubts आ रहे हैं कि क्या मैं अच्छे से प्रिपेर कर पाऊंगा, आप full concentration के साथ नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो अगर आप य जब भी आपको लगता है कि आपका self motivation कम हो रहा है, आपके मन में doubts आ रहे हैं, तो आपको क्या करना है, आपको patient होना है, you have to be patient, धैर ये success पाने की सबसे बड़ी चाबी है, अगर आपके पास patience नहीं है, तो success आप से दूर होती चले जाएगी, तो बहुत ज़रूरी है कि करने में आपको मजा भी आता है, और आप motivated भी रहते हैं, तो पहली चीज, whenever you start feeling low, be patient, आपको ये चीज ध्यान में रखनी है, कि वो face tough हो सकता है, वो face difficult है, लेकिन पूरी life difficult नहीं होने वाली है, थोड़े time का struggle है, उसके बाद अच्छा ही होगा सब कुछ, तो इसलिए you have to be patient while preparing for your exams, उसी चीज आती है, revise the previous content, revise the previous content से मेरा क्या कहना है, जब भी आपको लगे कि आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, आपकी motivation level कम हो गई है, उस time पर आप कोई new content पढ़ना शुरू मत कीजे, बजाए इसके आप क्या करेंगे, आपने अभी तक जितना कुछ भी प पढ़ेंगे, तो आप कम से कम time में जादा से जादा content पढ़ पाएंगे, इससे आपका confidence भी बढ़ेगा, कि हाँ मैं जिस भी exam के लिए प्रिपेर कर रहा हूं, उसका इतना percentage section मुझे अच्छे से आता है, तो अपने confidence level को boost up करने के लिए आप क्या करिए, आप पुराने content को revise करिए, ताकि आपको confidence बढ़ जाए और आप वापिस से motivated feel करें, तीसरी चीज़ आती है, set yourself questions, set yourself questions से मेरा मतलब है, कि अगर आपने decide करा है, कि आज आप एक paragraph पढ़ने वाले हैं, तो उस paragraph को read करने के बाद, खुद से ऐसे questions पूछिए, जैसी कि कोई interviewer आप से questions पूछ रहा है खुद को imagine करिए, कि आप interview देने गए हैं, और उस paragraph से आपको कोई question कर रहा है, तो वो क्या questions करेगा, तो वैसे ही उस paragraph से खुद को question करिए, self talk करिए, इससे आप easily पढ़ भी पाएंगे, और आपकी पढ़ाई interesting भी होगी, और आपका पढ़ाई में मन भी लगेगा, तो तीसर आप क्या करिए, break लीजे, और अपने किसी ऐसे friend से बात करिए, जो उस exam के ले prepare कर रहा हो, अगर उस इनसान को, आपके उस friend को, वो content नहीं आता है, जो कि आपने अल्रेडी पढ़ लिया है, तो आप अपने उस friend को वो content पढ़ाईए, इससे क्या होगा, आपका revision हो जाएगा और आपके friend की भी help हो जाएगी, आपका motivation level भी बढ़ जाएगा, आपका confidence भी बढ़ेगा, साथ ही साथ अपने friend को पढ़ाते हुए, आपका topic एक बार अच्छे से revise भी हो जाएगा, तो fourth point है, teach each other, fifth point आता है, try something new, कभी भी किसी भी चीज़ के लिए prepare करते हुए, जिसके पोरियत वली feeling आजाती है, तो उस boring feeling को दूर करने के लिए, आप नई-नई चीज़े try करते रहिए, अगर कोई पुरानी hobby थी जो आपने छोड़ दी थी, उसको वापिस लेकर आईए, आपको painting का shock है, painting करिए, कभी break लेकर badminton खेलने जाए, जो भी sport आपको पसंद है वो खे content पढ़ने बैठते हैं, तो उसको छोटे-छोटे subtopics में divide करिए, और वो subtopics की list बना दीजे, जैसे ही आपका एक subtopics होता है, उस पे tick mark कर दीजे, इससे आपको confidence बढ़ेगा, कि मैंने ही जो आज target रखा था, उसमें से मेरे इतने subtopics cover हो गए हैं, तो break down your content into small parts, 7th point आता है, reward yourself, आप हर किसी से gift मांगते हैं, होता है ऐसा, कि हम कोई अच्छा काम कर ले तो हम ममी बापा से कहते हैं, कि हमने आज इतने घंटे पड़ा, इसके बदले हमें शाबाशी तो दो, लेकिन किसी और से reward लेने से अच्छा ये है, कि आप खुद को भे reward देते रहें, आपने का future बढ़ाने वाला है, तो आप जितने efforts present में put करेंगे, उसका result आपको future में मिलेगा, तो you have to be grateful for your present, काफी लोग होते हैं, जिनको ये opportunity ही नहीं मिल पाती है, कि वो अपने किसी exam के लिए prepare करें, आपको ये opportunity मिली है, कि आपको ये time duration मिला है अपने exam के लिए prepare करने का, आपक grateful होना चाहिए, आपको जो content मिला है पढ़ने के लिए उसके लिए grateful होना चाहिए, start being grateful for every good things in your life, अगर ऐसा होगा, तो आप खोदी self motivated feel करेंगे, तो यही थे वो सारी 8 points जिनकी वज़े से मुझे लगता है, कि कोई भी इंसान जिसका motivation level कम होता जा रहा है, वो easily बढ़ और अपने exams के लिए अच्छे से prepare कर पाएंगे, अगर आपको लगा मेरी ये video आपके लिए helpful थी, तो please comment section ने बताईए, कि कौन से ऐसा point है, कौन से ऐसी tip है जिसको आपको लगा कि आपके लिए helpful होने वाली है, and please hit the like button, subscribe to my channel, और मैं ऐसी बहुत सारी videos upload करूँगी, I hope आपक positive response हमेशा मेरे साथ रहेगा, thank you so much for watching the video, all the best for your preparations, God bless you all, thank you so much for watching the video.